तो बच्चों कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बच्चों class 12th का जो आपका history सब्जेक्ट है, हिंदी में बोले तो इतिहास, तो इस सब्जेक्ट का जो आपका फर्स्ट बुक का फोर्थ लेसन है जिसका नाम है विचारक विश्वास और इमारतें, तो इस चैप्टर के बच्चों आज की इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट MCQ questions देखने वाले हैं जो कि आपके board exam में आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला question देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सांची का स्तूप स्थित है, कहाँ पर स्थित है भाई? तो चार ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर, आप देख पा रहे होंगे। पहला है भोपाल के निकट स्थित है, दूसरा आपका इंदौर के निकट स्थित है, तीसरा आपका delhi के निकट स्थित है, या चौथा है आपका आगरा के निकट स्थित है। तो आपको पता होगा बच्चों जो आपका सांची का स्तूप जो स्थित है वो है आपका भोपाल के निकट, ठीक है। तो इसका सही जो उत्तर होगा वो पहला होगा आपका, वो होगा क्या होगा, भोपाल के निकट। I hope कि आपको पहला question समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला आपको पता है हर वीडियो में मैं एक छोटा सा मतलब काम देने का प्रयास करता हूं ताकि आप भी हमसे जुड़े रह सके comment सेक्शन के माध्यम से। तो सेकंड question एक होम होमवर्क टाइप का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आ, मैंने आपके लिए सवाल दिया आपको कि भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था, आपको बताना है। बहुत आसान सा question है ये, ठीक है, एक नंबर में पूछा जा सकता है। तो आपको बताना है कि भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था। comment सेक्शन जो खुला हुआ है आपके लिए, comment सेक्शन में आपको comment करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, थर्ड question देख लेते हैं बच्चों। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे थर्ड question कि भगवान बुद्ध का जन्म जो था वो स्थल कौन सा था जहाँ पर भगवान बुद्ध का जन्म हुआ था। तो भगवान बुद्ध के जन्म स्थल के बारे में हमें बताना है बच्चों। चार ऑप्शन आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। पहला है बच्चों कलिंग, दूसरा आपका सारनाथ, तीसरा आपका लुम्बिनी, चौथा है आपका कुशीनगर, ठीक है। तो जो भगवान बुद्ध का जो जन्म हुआ था बच्चों, आपको पता ही होगा कई बच्चों को, वो हुआ था आपका लुम्बिनी में, ठीक है। यहाँ पर जो है भगवान बुद्ध का जो है जन्म स्थल इसको हम लोग माना जाता है, इतिहासकारों का मानना है ये, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो थर्ड होगा। आगे चलते हैं बच्चों, फोर्थ question देख लेते हैं। फोर्थ question क्या पूछ रहा है हमसे कि भगवान बुद्ध को किस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। भगवान जो बुद्ध थे हमारे, उनको किस स्थल पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, हमें वो बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप चार ऑप्शन देख सकते हैं बच्चों। पहला है आपका लुम्बिनी, दूसरा है आपका कुशीनगर, तीसरा है आपका सारनाथ और चौथा है आपका बोध गया, ठीक है। तो भगवान बुद्ध का जो आ, मतलब ऐसा स्थान जहाँ पर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो माना जाता है इतिहासकारों के द्वारा, वो है आपका बोध गया, ठीक है। यहाँ पर जो है सो कि उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो जो ये चौथा question है इसका सही उत्तर यही चौथा वाला ऑप्शन होगा, ठीक है। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता भी देना चाहूँगा बच्चों, ये जो क्वेश्चंस आपको मैं बताता हूँ ये board exam में आ सकते हैं, ठीक है। चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है, ठीक है। तो बहुत ध्यान से करिएगा क्योंकि मैं ज़्यादा आपको देता नहीं हूँ, mcq question भी ज़्यादा नहीं देता हूँ, इंपॉर्टेंट question भी ज़्यादा नहीं देता हूँ, short देता हूँ, कम से कम देता हूँ और वही देता हूँ जो कई बार पेपरों में आ रखे हैं, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस की तैयारी बहुत ही अच्छे से करिएगा, ठीक है। तो I hope कि ये फोर्थ question आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं बच्चों। फिफ्थ question है हमारा, आपकी स्क्रीन पर देख पा रहा होगा कि सांची का स्तूप किस धर्म का महत्वपूर्ण केंद्र था, ठीक है। तो सांची का जो स्तूप था वो कौन से धर्म का महत्वपूर्ण केंद्र था वो हमें बताना है। तो चार ऑप्शन आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। पहला है बच्चों हिंदू धर्म, दूसरा है बच्चों जैन धर्म, तीसरा है आपका बौद्ध धर्म और चौथा है आपका इस्लाम धर्म। तो आपको पता है जो सांची का स्तूप था, स्तूप बेसिकली बुद्ध धर्म से जो है संबंध रखते थे, अगर हम लोग मोटा-मोटा बात कर रहे हैं तो, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा बच्चों वो थर्ड होगा आपका बौद्ध धर्म, ठीक है। ये, ये थर्ड वाला ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। आगे चलते हैं बच्चों, अगला प्रश्न आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, question नंबर छठा है हमारा कि सांची के स्तूप के संरक्षण में निम्न में से किसका महत्वपूर्ण योगदान था, ठीक है। पहला है आपका शाहजहां, दूसरा है आपका शाहजहां बेगम, तीसरा आपका नूरजहां और चौथा है आपका नूरजहां बेगम। ये भी वाला question जो है आपके लिए मैंने होमवर्क दिया है, एच का मतलब होमवर्क समझिए, ठीक है। आपको जो है सो कि comment सेक्शन में मुझे इसका आंसर बताना है और आपके एक आंसर बताने से और भी बच्चे जो है सो कि उससे सीख पाते हैं कुछ नया, ठीक है। और आपका भी एक तरह से रिवीजन हो जाता है जिन बच्चों को पता है, और जिन बच्चों को नहीं पता है उनको पता चल जाता है। तो आपको जो है सो कि comment सेक्शन में इसका उत्तर जो है सो कि comment करके बताना है ताकि और बच्चे भी जान सके, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला question देख लेते हैं। सातवां question है बच्चों, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे, ठीक है। जो आपका बौद्ध धर्म था उसके संस्थापक कौन माने जाते हैं इतिहासकारों के अनुसार। तो चार ऑप्शन आप अपनी स्क्रीन पर बच्चों देख पा रहे होंगे, यहाँ पर चारों ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। तो एक एक करके इनके बारे में देख लेते हैं। पहला आपका वासवन्ना जी, ठीक है, दूसरा आपका गौतम बुद्ध जी, तीसरा आपका आनंद जी, ठीक है, और चौथा है आपका गौतमी पुत्र सातकर्णी। तो आपको पता है बौद्ध धर्म के जो संस्थापक माने जाते हैं वो आपके कौन माने जाते हैं, गौतम बुद्ध जी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर दूसरा वाला होगा गौतम बुद्ध जी। आगे चलते हैं बच्चों, आठवां question देख लेते हैं। आठवां question क्या पूछ रहा है हमसे कि सबसे विशाल तथा शानदार बौद्ध स्तूप था। सबसे विशाल और शानदार अगर हम लोग बौद्ध स्तूप की बात कर रहे हैं तो वो कौन सा था आपका, ठीक है। यहाँ पर आप जो है सो कि चार ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे।
ये देख लीजिए, मैं एक बार इसको इस तरह से दिखा देता हूँ। देखिए, पहला आपका अमरावती का, दूसरा आपका सांची का, तीसरा आपका भूमरा का और चौथा आपका शाहजी की ढेरी का। ठीक है, तो आपको पता होगा बच्चों, सबसे विशाल और तथा शानदार बौद्ध स्तूप की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो वो था आपका अमरावती का स्तूप। ठीक है, ये सबसे विशाल और शानदार स्तूपों की श्रेणी में आता था। ठीक है, तो ये था आपका आठवें question का आंसर। और बस बच्चों यही था आप आज का ये वीडियो। आज की इस वीडियो में जो भी इंपॉर्टेंट mcq question दिया हूँ वो आपके पेपरों में आ सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा बच्चों। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।